नमस्ते दोस्तों, मैं तुषार जैन। आज का टॉपिक है कारपेंट्री टूल्स। आज हम कारपेंटर के इस्तेमाल में लाया जाने वाला बहुत ही इंपॉर्टेंट टूल्स जिसे हम बेंच प्लेन कहते हैं, उसके बारे में सीखने वाले हैं। तो चलिए चलते हैं बे, बेंच प्लेन्स के बारे में समझते हैं। तो आज के टॉपिक के जो ऑब्जेक्टिव है different types of bench planes, उसके पर्पस और उसका फ़ंक्शन, ये आज के टॉपिक के ऑब्जेक्टिव्स हैं। तो बेंच प्लेन होता क्या है? जो जो वुड होता है उस वुड को का जो सरफेस होता है उसके ऊपर की लेयर को निकालकर प्लेन करने के लिए जो टूल्स इस्तेमाल में लाया जाता है उस टूल्स को हम बेंच प्लेन कहते हैं। Planes are used for producing flat and smooth surface by taking off shaving of wood, यानी वुड के ऊपर की लेयर को निकालकर उससे स्मूथ करना, प्लेन करना, फ्लैट करना के लिए जो टूल्स इस्तेमाल में लाते हैं उसे हम क्या कहते हैं, बेंच प्लेन कहते हैं, जो कि इस तरीके से दिखाई देता है और इसे हम शुद्ध हिंदी में कहते हैं रंदा। आपने रंदे के बारे में तो सुना ही होगा, आज इंग्लिश में बोल दिया तो थोड़ा कंफ्यूजिंग हो गया। तो टाइप्स ऑफ प्लेन्स जो होते हैं उसके डिफरेंट टाइप्स होते हैं, जैसे कि जैक प्लेन, स्मूथ प्लेन और रिबेट प्लेन। तो डायग्रामेटिकली जो है वो इस तरीके से दिखाई देते हैं। जैक प्लेन जो होता है वो इस तरीके से दिखाई देता है, जिसे हम आयरन जैक प्लेन भी कहते हैं। स्मूथ प्लेन जो होता है वो इस तरीके से दिखाई देता है, जो कि जैक प्लेन से साइज में थोड़ा छोटा होता है और बाकी पार्ट्स जो होते हैं वो सिमिलर होते हैं। रिबेट प्लेन जो होता है थोड़ा डिफरेंट है, क्योंकि ये साइज और विथ दोनों में ही जो जैक प्लेन और स्मूथ प्लेन से छोटा होता है, जिसके जो वर्किंग फंक्शन है कुछ डिफरेंट होते हैं। आइए जानते हैं जैक प्लेन। तो जो जैक प्लेन होता है वो जो होता है वुड, जो किसी भी तरीके से वुड को अप टू सरफेस को मैक्सिमम प्लेन करने के लिए इस्तेमाल में लाया जाता है। It is use for initial planing of timber to bring the size nearer to the requirement measurement. And required measurement तक उसे स्मूथ करने के लिए जैक प्लेन इस्तेमाल में लाया जाता है, जो कि जो लार्जर वुड पे भी वर्क करता है और छोटे वुड पे भी वर्क करता है। तो जो जैक प्लेन के जो कुछ इंपॉर्टेंट पार्ट्स है वो कुछ इस तरीके से है। ये जो है इसकी बॉडी होती है और उसके बॉडी के ऊपर ये जो अटैच है इसे हम हैंडल कहते हैं। यहाँ पे जो एक अटैच है इसे हम कहते हैं नॉब, और इस नॉब के बाद में यहाँ पे होता है इसका कटिंग आयरन और कटिंग आयरन ब्लेड, जिसे हम ब्लेड कहते हैं। तो ये ब्लेड को फिक्स करने के लिए एक कैम लगाई जाती है। उस कैम के ऊपर एक लीवर होता है जिसे हम लीवर कैम कहते हैं, और उस लीवर कैम के ऊपर एक लीवर कैप स्क्रू होता है जो कि उसको कैप को फिक्स करता है। साथ ही साथ इसमें एक लैटरल एडजस्टमेंट लीवर होता है जो कि ब्लेड को एडजस्ट कर, करने के लिए इस्तेमाल में लाया जाता है, और एक एडजस्टमेंट नट होता है। तो ये पार्ट्स बने किस चीज के होते हैं? तो जो बॉडी होती है वो बनी होती है आयरन की। हैंडल जो होता है ये हैंडल, ये जो हैंडल होता है ये वुड का बना होता है। नॉब जो होता है ये भी वुड का बना होता है। और कटिंग आयरन और ब्लेड जो कि इम्पोर्टेंट पार्ट है जैक प्लेन का, वो टंगस्टन स्टील का बना होता है। और बाकी जो पार्ट्स है वो सब मेटल के बने होते हैं। कई बार आपको ऑब्जेक्टिव्स में पूछा जाता है कि जैक प्लेन का जो ब्लेड है या कटिंग आयरन है वो किस चीज का बना होता है, किस धातु का बना होता है। और आपके सामने चार ऑब्जेक्टिव दिखाई देते हैं। पहले होता है ए आयरन, दूसरे में होता है बी वुड, तीसरे में होता है सी मेटल, और चौथे में होता है डी टंगस्टन स्टील। तो which is a true? D is a true, tungsten steel. Cutting iron का जो ब्लेड होता है वो टंगस्टन स्टील का बनाया जाता है। तो साइज जो इलेक्ट्रिशियन और वायरमैन होते हैं ये ज्यादा करके 350 एम एम साइज के जो जैक प्लेन है इस्तेमाल में लेते हैं, जिसकी जो ब्लेड की साइज होती है वो होती है 50 एम एम। तो अब चलते हैं स्मूथिंग प्लेन। तो स्मूथिंग प्लेन और जैक प्लेन ये दोनों ही सेम होते हैं। ये भी कह, कह दिया जाए कि जो स्मूथिंग प्लेन होता है ये जैक प्लेन का छोटा भाई है, होता है ना बड़ा भाई और छोटा भाई, बाप बेटा, तो उसी तरीके से वो सेम दिखते हैं। तो जो छोटे वुड होते हैं उसे फिनिशिंग करना और प्लेनिंग करने के लिए स्मूथिंग प्लेन इस्तेमाल में लाए जाते हैं, क्योंकि इसकी जो साइज होती है as compare to jack plane से छोटी होती है। और ये जो पार्ट्स होते हैं स्मूथिंग प्लेन और जैक प्लेन के ज्यादा पूरे के पूरे ही सेम होते हैं, क्योंकि स्मूथिंग प्लेन जो होता है छोटे साइज का जैक प्लेन ही है। रिबेट प्लेन, ये स्मूथिंग प्लेन जैक प्लेन से डिफरेंट है। जो छोटे छोटे वुड्स होते हैं, छोटे जॉब्स होते हैं, उसे फिनिशिंग करने के लिए इस्तेमाल में लाया जाने वाला प्लेन है उसे हम रिबेट प्लेन कहते हैं, क्योंकि छोटे जॉब को हम रिबेट कहते हैं। और छोटे जॉब के ऊपर जैक प्लेन जो होता है बिगर साइज, उसकी जो साइज होती है वो विथ होती है वो थोड़ी ज्यादा होती है। और छोटे जॉब के ऊपर अगर इतने ज्यादा विथ के अगर प्लेन्स का इस्तेमाल करा जाए तो वो इजीली वर्क करते उसमें नहीं आता है। तो उस जगह पे रिबेट प्लेन का इस्तेमाल करते हैं, जो कि।
जो जो जॉब होते हैं उसे प्लेन करना छोटे जॉब को, और उसके जो उसे उसे अक्रॉस अक्रॉस एज के इसमें रेक्टेंगुलर शेप देने का लिए इस्तेमाल में लाया जाता है। तो it is use for planing and finishing the rivet that is rectangular recesses cut along and cross the edge. The width of the plane and blade is less as compared to that of jack plane. जो जैक प्लेन की तुलना में इसकी विड्थ कम होती है। इसके दो प्रकार होते हैं, एक होता है मेटल रिबेट प्लेन और दूसरा होता है वुड रिबेट प्लेन। तो आइए चलते जानते हैं मेटल रिबेट प्लेन। तो मेटल रिबेट प्लेन दिखाई कुछ इस तरीके से देखा है, डायग्राम में हमने शो किया है, उसका साइड व्यू भी शो किया हुआ है। कई बार एग्जामिनेशन में अगर आपको डायग्राम दिखाई जाती है और उसके पार्ट के बारे में पूछा जाता है, तो आइए थोड़ा सा चलते फिरते एक पढ़ाई हो जाए। तो ये जो पार्ट है, इस पार्ट को कहते हैं हम बॉडी, ए ए फॉर बॉडी। जो बी होता है उसे हम क्या कहते हैं, हैंडल। सी होता है इसे हम क्या कहते हैं, ब्लेड। डी पार्ट होता है उसे cap with thumb screw, cap with thumb screw. और ई पार्ट को हम कहते हैं डेप्थ गेज। ऐसे फाइव पार्ट्स इसके होते हैं मेटल रिबेट प्लेन के। तो इसमें हमने शो किया हुआ है, साइड व्यू भी शो किया है और उसका फ्रंट व्यू भी शो किया हुआ है। बॉडी जो होती है, ये जो बॉडी होती है इसकी मेटल की बनी होती है, जो its face is perfectly flat जो होता है उसका फेस वो फ्लैट होता है। हेड हैंडल जो होता है वो integral part of body, body का ही एक पार्ट होता है, वुडन वगैरह का नहीं, उसी बॉडी में अटैच होता है। ब्लेड जो होता है ये टेम्पर्ड स्टील की बनाई जाती है, जैसे कि जैक प्लेन और स्मूथ प्लेन में बनाई जाती है। उसके ऊपर जो डी पार्ट लगा हुआ है उसे हम कहते हैं कैप विद टर्म्स को, जो कि ब्लेड को होल्ड करने के लिए इस्तेमाल में लाया जाता है। और ई जो होता है, ये जो जॉब के जो होता है उसके एडजस्टमेंट करके उसके डेप्थ को एडजस्ट करके फिक्स किया जाता है, तो इसे कहा जाता है हम डेप्थ गेज कहते हैं। तो ऐसे फाइव पार्ट्स होते हैं मेटल रिबेट प्लेन के, जो कि छोटे रिबेट के को प्लेन करने के लिए इस्तेमाल में लाया जाता है। आपके तो थोड़ा ध्यान में आ ही गया होगा, छोटा जॉब बोले तो छोटी पटली वगैरह या छोटे छोटे जो जॉब होते हैं उसे स्मूथ करने के लिए जो ये मेटल रिबेट प्लेन इस्तेमाल में लाया जाता है। तो अभी उसका दूसरा पार्ट है रिबेट प्लेन में का वुडन रिबेट प्लेन, दूसरा टाइप, सॉरी।
तो वुडन रिबेट प्लेन नाम से ही आपके समझ में आओगे, ये वुड का बना होता है। अब वुड का बना होता है तो ब्लेड भी सर वुड की बनाई, नो, ब्लेड जो होती है वो इसकी टेम्पर्ड स्टील की बनाई जाती है, लेकिन वो ब्लेड को फिक्स करने के लिए भी हम वुड के जो है वेज का इस्तेमाल करते हैं, वो भी वुड की बनाई जाती है, जो कि उस जो ब्लेड है उसको होल्ड करके रखती है। तो इस तरीके से वुड वुडन रिबेट प्लेन होता है। तो प्लेन्स को जो होता है इस्तेमाल में लाने के लिए कुछ प्रिकॉशंस ली जाती है। तो प्रिकॉशंस में पहली प्रिकॉशन ये है कि अगर हमें वर्क करना है तो उसकी जो ब्लेड है वो हमेशा शार्प होनी चाहिए, ठीक है। और दूसरा ये कि आपको श्योरिटी है वो बेस को surely it is a base before use, उसका बेस जो है वो बेस के समान इसमें एडजस्ट करके फिट किया जाना चाहिए। तो ये आज हमने प्लेन्स के बारे में सीखा। तो thanking you, have a nice day.